Assalamualaikum girls, कैसे हूं आप साब, welcome back to my channel, मेरा नाम Zainab है, मैं makeup product reviews, makeup classes, DIYs, eyes makeup से related makeup videos, tutorials जो है upload करती रहती हूं, अगर आप मेरे ने चैनल पर नए हैं, तो kindly subscribe my channel, और अगर आपने already subscribe किया हुए हैं, तो आप सब के लिए reminder है कि आप उसके साथ bell icon को जरूर प्रेस कीजिए, ताके आप मेरी हाँ आने वाली नई वीडियो से notify रह सके, तो girls, आज का वीडियो है मेरा highlighters के बारे में jelly highlighters, cream highlighters, जो के आज कल जिनका trend बहुत ज़्यादा in है, तो मैंने एक अपने खुद का DIY highlighter जो है create किया है, create किया था दो हफते पहले, तो मैंने सुचा आपके साथ भी share करूँ, साथ ही beauty world ने भी अपने दो jelly highlighters जो है launch किये है, वो budget friendly है, आप ले सकते हो, totally up to you, उसका एक चोटा से secret जो है मैंने end पर share किया है, तो girls, आप मेरी वीडियो को end तक जरूर watch कीजिएगा, इसका result आप मेरे हाथ पर देख सकते हो, जो ये मैंने अभी बनाया है, बहुत ही simple ingredients है, ड्राइ होने के बाद बिल्कुल मैट है, बिल्कुल उतरने वाला नहीं है, ये मैंने इसके साथ फेवीना का highlighter मैच किया था, आप दोनों का result चेक कर सकते हो, तो चेलिए girls हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं, कि मैंने ये कैसे बनाया है, girls सबसे पहले आपको चाहिए एक clean bowl, आप एक clean bowl ले लिजिए ताकि हम इसमें अपने सब ingredients नहीं मिक्स कर सकें, फिर आपको सबसे पहले जो चाहिए वो है, ये aloe vera gel, ये easily आम से आम तोर से अब markets में available है, इसकी body bottle I think 350 की है, small bottle 250 की, आप एक ये ले ही लें, क्योंकि ये मैं इ अगर आप कमेंट सक्षिन में मुझे बताईए तो मैं इसका review भी आपके साथ शेयर करूंगी, इसके बाद इसमें 3-4 drops एड़ करेंगे, इसके बाद तीसरा ingredient मेका पाउडर और ये हमें हमारे आईशेडो से हासिल हो जाएगा, आपके पास कोई भी आपकी परानी तो आप शिमरी शेड्स जो हैं शिमरी आईशेडो भी metallic आईशेडो भी इसमें simply add कर सकते हो और अपनी मर्जी से मैंने थोड़ा सा soft highlighter बनाया है जो के बहुती soft natural look देता है अगर आपको बहुत ब्राइट किसम का बनाना है तो आप yellow powder pinkish बनाना है तो pink powder कोई भी powder अपनी इसमें कोई भी क्लम्स इसके बाकी ना रहें मैंने इसमें थोड़ा सा दोनों शेड्स जो है और एड के हैं आप तब तक इसमें आईशेडो और एड करते रहें जब तक आपको लगे किसकी consistency थोड़ सी thick हो गई है थोड़ी सी slides सी और इसके बाद मैं यहां पर क्रिस्टीन क स्पार्कलिंग डस्ट यूज़ कर रही हूँ यह 250 नो सरी 190 यह 200 सम्थिक का मुझे मिला था इसमें आप गोल्डन पार्टिकल्स वाला यूज़ कर सकते हो मैं सिल्वर यूज़ कर रही हूँ आपकी मर्जी है अगर गोल्डन वाला बनाना है तो आप वह भी बना सकते हो तो अगर आपके पास गर्ल्स यह नहीं है तो बिल्कुल नो प्रॉबलम आप कोई भी मेटलिक ऐशेड़ो या टेराकोटा ऐशेड़ो या इस तरह के हमारे पाकिसान में या हमारे घरों में भी इस तरह होते हैं बलशन्स या कुछ भी टेराकोटा टाइप के लाइट आप आप देख सकते हों कितने जबरदस यह शाइनी है और इनको रिफलेक्ट करने की पावर कितनी ज्यादा है इसी से हमारा हाइलाइटर जबरदस बनने वाला है तो आप इन सब इंग्रीजेंट्स को अच्छे से मिक्स कर लें ताके यह स्मूद सी क्रीम कंसिस्टेंसी बन जा क्याय क्योंकि यह बिलकूल ही थोड़ी से मिग्दार में यूज्ट होगा बिलकूल ज्यादा यूज्ट नहीं हो ना तो यह एक माह तक आपका एजली चलेगा तुद्पी की मदद से आप इसको अच्छे से शेक उच्छे से मैल्ड अच्छे से मिक्स कर लिजीए ताके यह इक बैलन्स में आ जाए जैसे मैंने पहले भी बोला था कि आप इसमें आईशेड़ और स्पार्कलिंग डस्ट जो है और भी आड़ कर सकते हो जब तक कि आपको अपनी मतलूबा कंसिस्टेंसी ना इसकी मिल जाए तो मुझे भी ऐसे लगा कि थोड़ा सा भी लाइट था तो इसको ठिक करने के लिए मैंने थोड़ा सा और शेड़ आईशेड़ और स्पार्कलिंग डस्ट एड़ किया है अच्छे से स्को टूथ पिकी मदद से मिक्स कर लीजिए तो आपका हाइलाइटर जो है रेड़ी है मैंने इसको बहुत ही सौफट और नैश्टरल सबल लुक के लिए बनाया है आप चाहें तो इसको बिल्कुल वाइट यानि वाइट पाॉडर अगर वाइट आईशेड़ यूज़ करेंगे और आप मेकब के ओपर भी यूज़ कर सकते हो और बगाइट करेंगे तो ये बहुत ही बज़ेट फ्रेंटी है और आप घर में मना सकते हो और जितनी भी गल्स को शिकायत है कि उनका फेज गलो नहीं करता तो girls अभी मैं इसको आपको चेकर करके दिखाती हूँ इसको simply आप अपने face पर बगार make-up के भी use कर सकते हो अपने high ends पर अपनी chick bond पर जहां जहां आपको use करना है तो आपका skin जो है face सारा दिन glow करेगा और girls इसका skin को कोई भी side effect नहीं है इसमें only syrup और सिरफ मैंने अलो जल यूज़ यूज़ की है ग्लेस्टिन का एक दो drops और eyeshadow और shimmer जो है sparkling dust यूज़ की है कोई भी इसमें harmful ingredients जो हैं नहीं मिले वे आपका खुद का DIY बनाया हुआ है तो आप इसको daily basis पे भी use कर सकते हो और parties में make up के उपर भी use कर सकते हो दोनों में इसका result बहुत जबर्दस्त है मैंने इसको एक हफ़ता पहले खुद से बनाया था ट्राइ किया daily basis पे भी इसको मैं ट्राइ करती रही जबर्दस्त इसकी जो है catching power है बहुत ही जबर्दस्त है आपने इसको बिल्कुल भी ज्यादा मिदार में use नहीं करना इसका मैं भी recommend करूंगी कि आप इसको थोड़ा ही बनाईए ज्यादा बनाने की जुरूरत नहीं क्योंकि इसका only one drop जो है यह भी बहुत ज्यादा है इतना ही काफी रहने वाला है आपके face पर okay girls यह तो मैंने आपको चेक करवाया है आपको इसको skin पर जब लगाना है तो अपने थोड़ा सा लेकर इसको dabbing motion में अपनी skin में अच्छे से just melt करना है यह भी मैंने ज्यादा ले लिया है आप इससे भी कम लीजिए ताके वो जल्दी से आपके skin पर melt हो जाए oh my god you can see the result आप देख सकते हो कि इसने कितनी इसकी reflecting power है कितनी जबर्दस्त है कितना जबर्दस्ते light को catch कर रहा है यह आपके skin पर बहुत जबर्दस्त जाने वाला है oh my god girls ऐसे देखिए कितनी जबर्दस्त की light catch होई है मैंने इसको अपने face पे एक हफ़ते से apply करके test किया है यह बिल्कुल लगने के बाद matte हो जाता है बिल्कुल भी चिप चिपा कोई भी इसमें कुछ भी feel नहीं आता okay girls मैं इसको आपको फैवीना के highlighter से भी मैच करके दिखाती हूँ you can see the result दोनों जो है कितने जबर्दस रिजल्ट है oh my god मैं definitely recommend करूंगी कि आप इसको जरूर घर में बनाओ यह तो बहुत ही better friendly है और बहुत ही मज़े का है और आजकल इसका इतना trend जो है facebook instagram हर जगह पर इन है फरस्ताली highlighter beautify ना ना ब्यूटी वर्ड के जो हाइलेटर्स आये में है यह उन ही जैसा है same to same jalyl highlighter okay girls मैं यहां पर एक छोटी सी बाद आप से शेयर करना चाहती हूँ beauty world के जो आजकल दो हाइलेटर्स आ रहे हैं और इन हुए में है उनके review में मैंने पड़ा है कि उन में वो जब make-up के उपर यूज करते हो तो आपके make-up को foundation को हटाते हैं because उसके ingredients में mention है कि उसमें oils मिलेवे हैं तो oil जो है वो मारे foundation को remove करता है मारे make-up को remove करता है तो मुझे थोड़ा सा यहां पे mistake लगा कि उन्हें oil जो हैं शामिल नहीं करने चाहिए थे लेकिन खैर उनके product है उनकी मरजी बहराल मैंने यह खुद से सोच के यह खुद से बनाई है आप जरूर इसको try कीजिएगा यह आपका foundation में remove नहीं करेगा और without foundation आपके daily basis पे आपको skin को बहुत ही जबरदस्त और soft glow लुक देने वाला है आप इसको daily basis पे यूज़ कर सकते हो और आपका यह जो शिकायत है कि आपका skin glow नहीं करता आपका face glow नहीं करता वो सब दूर होने वाली है okay girls अगर आपको मेरा यह DIY पसंद आया हो यह jelly highlighter तो आप जरूर मुझे मेरी वीडियो को like कीजएगा मुझे comment कीजएगा इसका बनाकर try कीजएगा और मुझे comment section में बताएगा आपको कैसा लगा और मेरे चैनल को subscribe करना और share करना अपने friends को साथ मुथ भूलिए okay bye allah hafiz till then next video take care always be positive